free google website designing का हमारे last tutorial है जिसमें आज हम देखेंगे website को कैसे publish करना है लेकिन publish करने से पहले क्या उसके important settings है वो मैं आपको बताने वाला वीडियो को पुरा end तक watch करना अगर आपने इसके पहले के पूरे वीडियो नहीं देखें जो की बहुत ही interesting और बहुत ही useful वीडियो है आपके लिए कर आपको कोई भी टाइप की website easily design करना है वो भी without any coding language without any knowledge तो आप easily website को create कर सकते हो तो यहां पर हमने website already create कर चुके पूरा step by step और यहां पर मैं आपको बताऊंगो कि इसको कैसे publish करना है before publish आपको यहां पर कुछ उपर option दिख रहे हैं जैसे कि यहां पर आपको एक option मिलता है copy publish site link ठीक है यह हम जब करेंगे जब हम अपने website को publish करके share करेंगे उसका यहां पर option देता है share with others अगर आपको अपनी website का access किसी को देना है तो आप यहां से easily आप particular user को आप अपने website का access दे सकते हो ताकि वो भी आपकी website को edit कर सके जैसे कि अगर मैं खुद की mail id ले लेता हो और यहां पर मैं उनको send कर देता हूँ access तो यहां पर मेरे पास option है वो पर्टिकुलर user मेरे website को देख सकता है तो आप एपने website का access किसी को भी दे सकते हो MOST important यहापकर के सामने एक option आता है setting का यहापको क्लीक करना है और यहापने यहापक다면 आपको कुछ options मेलें जैसे कि navigation आपको के आपको कुछ options यह संसे कि ब्राइन इमेज इमेज में जैसी कि हमारा लोग अल्डरी हमें उपलोड किया था और यहां पे आपको अप्लोड करने तो यहां Specifically तो अप क्या होता हुआ आपको यहां पर देख सकत हो टाब में हंब्हार एक website के टाब में आपको कुछ type के icons यहां पर दिखेंगे जिसे कि यहां पर आप देख सकते हो यहां पर कुछ type के icons है वह आपको दिखेंगे तो यह होता है मैं वेबसाइट का फेवाइकर तो आपको यहां पर upload करना पड़ेंगा मैं आपको किसी दूसरे वीडियो में बताऊंगा अगर आपको Google Analytics कैसे connect करना आपके वेबसाइट से तो वह मैं आपको जरूर बताऊगा ठीक है तो यह हमारे आपका नाम आना बहुत जरूरी आपकी बिजनेस का क्योंकि अगर कोई सर्च करेंगा तो वह यूरेल में आपका बिजनेस का नाम आना चाहिए तो यहां पर मैंने डाल दिया यहां पर मैं कर देता हूं फिर एक बार पब्लिश तो राइट नाव हमारी वेबसाइट आप सक्सेस्फुली पब्लिश हो चुकिए यह गूगल भी लाइब हो जाएंगे 24 अवर्स में तो आप अपने वेबसाइट को इजली गूगल पर भी देख सकता हूं अगर अब मु शुली भी यूजर देखना चाहता हु तो सीम्पल Herestein करेगा अब उपर देख सकते हमारे वेबसाइट पर प्लिक पर कना अचुका है जड़ा चुका यह वेबसाइट का नाम यहां failures चो Smith कर लिए तय स्ब्सक्राइब बटन इस पगर मैं क्लिक करता हो तो हम जाएंगे हमने step by step सारी सीजह यहां पर website में create कर लिए तो अभी भी अगर आपने पिछले वीडियो को नहीं देखा हूं तो जरूर एक बार वाच करना अगर आपको Google साइट में और कुछ additional चाहिए और किसी टाइब की website अगर आपको design करनी है जो कि आपको नहीं समझ रहा है कैसे design करना है तो आप मुझे comment करके बता सकते हैं या मेरे instagram पीब्या मुझे बता सकते हैं तो मैं तो मैं जरूर आपको उस पर वीडियो बना के बता हूंगा कि आपको कैसे website बनाना है particular business की या कुछ option आपको नहीं समझ रहा है कैसे add करना तो वह भी मैं आपको जरूर बता हूंगा तो यह सब कुछ हमने easily google site की मदद से कर लिया और यह website भी हमने publish कर ली है तो आप भी अच्छे कासी website यहां से बना सकते हो google site से और बाद में इसको अगर को custom domain पे connect करना है तो वह आप easily कर सकते ह तो in future हम वह भी करेंगे अगर आपको उस पर भी वीडियो चाहे तो जरूर मैं उस पर भी वीडियो बनाऊँगा यह हमारी पांच वीडियो की ट्यूटिर्ल स्रीज ती जिसमें मैंने पूरा explain क्या google site क्या होता है कैसे design करता है कैसे website को create करते कैसे pages create करते सारा कुछ हमने customization देखा और उसके बाद last आपने आज publish किया website को अगर आपको इस website को देखना है तो description में आपको link भी मिल जाएंगे आप जरूर इस website को visit करिए देखिये और comment करके जरूर बता है कि website कैसे बने और आपकी भी website मुझे share कर सकते मेरे Instagram पे या मेरे YouTube चैनल पे लीचे comment करके आप ज सीरीज को देखिए से इसको शेयर करें तो थैंक यू गाइस मिलते हैं नेक्स वीडियो में नए वीडियो के साथ न्यू टूटरल सीरिस के साथ थैंक यू अल